हलो फ्रेंट्स विस्टाब सभी क्या हैं आप स्वागत है मेरे चैनल वॉट्स न्यूपेस ओ फ्रेंट्स आज के वीडियो में मैं आपको एम आयो एटेन एमस का जो लेटेस्ट विल्ड आया उसका रिव्यू करने वाला हूं साथ यह भी बताने वाला हूं कि आप उसको कैसे अपने मोबल पर इंस्टॉल कर सकते हैं तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले दूस्तों अगर अपने मेरी चैनल अभी तक कर लीजिए तो चलिए फ्रेंग स्टार्ट करते हैं जैसे कि दोस्तों आप देखी सकते हैं एम आयो एक टेंड का जो लेटेस्ट विल्ल है 8.10.18 उसका एमस वर्जन जो हो रिलिस हो गया है इसके लिंक जो आपको डिस्किप्शन में मिल जाएंगी अगर जो आपके मोबल क जो कॉल है वो कनेक्ट हो गया है उसके बाद दोस्तों हम कैमेरा की बात करें तो कैमेरा में आपको जो 4K HD रेकोडिंग का ऑप्शन है ओभी मिल जाता है और कई मोबल में पोर्ट्रेट मोड का भी ऑप्शन मिल जाता है तो यहां पर मैं आपको दिखा देता हूं जिस भी म मोबल में face data available नहीं होगा कुछी device में जो face data आपको देखने को मिलेगा तो आप देखे सकते मेरे में यहां पर fingerprint जो एड़ किया हुआ है अभी हम इसको unlock करने की try करते है तो fingerprint वगएरा जो working है आपको उसमें भी कोई भी problem नहीं आएगी उसके बाद दूस्तों इसमें आपको जी अप वगेरा जो प्री इंस्टोल मिल जाता है तो आपको कोई भी problem नहीं आएगी इसको इंस्टोल नहीं करना पड़ेगा उसके बाद दूस्तों यह pre-rooted है यानि कि इसको आपको रूट करने की जरूरत भी नहीं है यह similar to जो MIOE pro है वैसा यह रोम है आपको इसमें को भी apply कर सकते कोई भी third party theme है उसको आप इसमें आसानी से इंस्टोल कर सकते सिर्फ आपको import करना है तो ओधिम जो चलने लगी तो अभी दूस्तों मैं आपको यह दिखा देता हूँ इसको कैसे आपने flash करना है कैसे इंस्टोल करना है तो सबसे पहले तो दूस्तों आपको file download कर लेनी है Mio MS की जो file है उसको download करना है उसी के साथ आपको legit pressure की वह file download कर लेनी है अगर दूस्तों आपको वहाँ पर link नहीं मिलती है तो आप official site जो की description में आपको मिल जाएंगी वहाँ जाके भी download कर सकते हैं तो चलिए friends हमारे जो mobile है उसको हम reboot to recovery कर लेते हैं अभी दूस् system data catch और vendor को हमने जो swipe करके flash कर देना है अभी दूस्तों इतना हो जानी के बाद अभी आपको क्या करना है install पर click करना है और जो हमने Mio MS की जो file download की है उसको select करना है उसके बाद add zip करना है और हमारी जो lazy flash की file है उसको भी select करके यहां से swipe कर देना है यानि कि यह दूनों file जो flash होना start हो गई अभी दूस्तों आपको simply थोड़ी दिर तक wait करना है जब तक यह complete नहीं हो जाता है आपको रुख जाना है कुछ भी नहीं करना अपना जो mobile है उसको side में रख देना है उसको switch भी नहीं करना है और power जो restart भी नहीं करना है तो दूस्तों हमारी जो रोम हो फ्लेस हो गई है अभी दूस्तों आप directly reboot to system कर सकते हैं यानि कि हमारी जो system में और भी MI OMS में boot होगी अभी दूस्तों यहां पर आपके mobile पे सिर्फ MI का logo आयागा उसकी बा जो restart होगा आप देखे सकते हैं दूसरी बार MI का logo आगया है अभी थोड़ी दिर में android का जो animation हो आजाएगा इसका मतलब यह है कि हमारा जो mobile हो सई से work कर रहा है आप देखे सकते android का जो animation हो आगया है अभी दूस्तों आपको थोड़ी दिल तक wait करना है 5-10 मिनिट आप wait कर ल देखे सकते हैं यहां पर आपको सभी लेंग्विज नहीं मिलेगी यानि कि यह चाइना रूम बेस ले तो इसमें आपको एंग्लिस मिल जाता जो की बहुती अच्छी बात है तो आप एंग्लिस सेलेक करके जो इसको next next कर दीजिए इसका जो setup अगर हो जाएगा अगर दूस सबसे या फिर टेलेगरम से कॉंटेक डिटेल जो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी तो आप मुझे आसानी से कॉंटेक कर पाएंगे तो बस दूस्तों आज का जो वीडियो है वह यहीं तक था अगर दूस्तों आपको कोई भी आइडिया है तो आप मुझे हूढ मुझे कॉंट आपको का जो है वहीं है उहाँ